प्रेत योनि के बाद पुनर्जन्म। कुछ दशक पूर्व मुजफ्फरनगर के एक ग्राम में ऐसी आश्चर्यजनक सत्य घटना घटी जो हमारे शास्त्र पुराणों के बातों को डंके की चोट सत्य सिद्ध करती है। हमारे शास्त्रों और पुराणों में लिखित पुनर्जन्म और प्रेत योनि प्राप्त करने से संबंधित बातें एक बालक के जीवन में चरितार्थ होकर आज के घोर नास्तिकों और अविश्वासियों को भी पूर्णतः आश्चर्यचकित कर देने वाली है। हमने समाचार पत्रों में पढ़ा कि जिला मुजफ्फरनगर के खेड़ी अलीपुर गांव में एक जाट के यहाँ एक ऐसे बालक ने जन्म लिया है जो अपने पूर्व जन्म की बातें बताता है और नौ वर्ष तक बराबर पीपल के वृक्ष पर प्रेत बनकर रहा। ये सब बढ़कर हमारे आश्रय का ठिकाना नहीं रहा। हम इसकी जांच करने के लिए स्वयं मुजफ्फरनगर गए और वहाँ ब्राह्मण वाणी नामक मासिक पत्रिका के संपादक पंडित श्री गो गोस्वामी जी ब्रह्मदत्त जी शर्मा से भेंट की। उन्होंने अपनी स्वयं अपनी जांच की हुई सत्य घटना हमें आद्योपांत सुनाई। हम पर हमें इतने पर भी जब संतोष नहीं हुआ तब हम मार्च सन 1960 में फिर से अपने पुत्र श्री शिव कुमार गोयल को साथ लेकर मुजफ्फरनगर गए और वहाँ से अपने पास साथ सुप्रसिद्ध संत श्री कल्याण देव जी महाराज को लेकर खेड़ी अलीपुर गए। वहाँ पूर्व जन्म की बातें बताने वाले उस लड़के के चाचा श्री शीतल प्रसाद था उसके अन्य सगे संबंधियों एवं गांव वालों से मिले और वास्तविक घटना क्या है उसका पूरा पता लगाया। गांव से वापस आने पर पुनः श्री ब्रह्मदत्त जी से भेंट की। हम सबसे पहले सुप्रसिद्ध आर्य नेता पंडित ब्रह्मदत्त जी शर्मा द्वारा जांच की हुई, उनके द्वारा सुनाई हुई सत्य घटना पाठकों के सामने रखते हैं। श्रद्धेय पंडित श्री ब्रह्मदत्त जी शर्मा कहते हैं, जिला मुजफ्फरनगर में ये बात फैली हुई है कि शिकारपुर में पाँच वर्ष का एक बालक अपने पिछले जन्म की बातें बताता है। सन्मार्ग काशी में यह समाचार प्रकाशित हुआ। मुझे इस बात में न तो विश्वास था और न दिलचस्पी, लेकिन लोगों के बहुत करने पर मैं एक दिन प्रातः साढ़े छः बजे शिकारपुर पहुंचा। वह लड़का वहाँ मुझे मुझे वहाँ पर सोता हुआ मिला। उसे जगाया गया। लड़का पाँच वर्ष का था, उसमें कुछ तुतलाता था। वह पंडित लक्ष्मीचंद के यहाँ अट्ठाईस चार उन्नीस सौ इक्यावन में से आया था। पंडित लक्ष्मीचंद को अपना पिता, उनकी पुत्री, उनकी स्त्री को अपनी माता कहता था। पंडित श्री लक्ष्मीचंद जी तीन कन्याएं प्रकाशवती, कैलाशवती और सरला देवी कम से सत्रह, बीस और अट्ठाईस अट्ठाईस वर्ष की रही होगी। इसी प्रकार दो लड़के रविदत्त, विष्णुदत्त दस और बारह वर्ष के रहे। इन सब के बीच एक बालक बड़े प्रेम से रह रहा था। गांव खेड़ी अलीपुर जिला मुजफ्फरनगर में वह लड़का कलीराम जाट के यहाँ पैदा हुआ। वहाँ उसका नाम वीर सिंह रखा गया। जब वह साढ़े तीन वर्ष का हुआ, तब से ही वही ये कहता रहा कि मैं शिकारपुर का हूँ। मेरा नाम सोमदत्त है, मेरे पिता का नाम पंडित लक्ष्मीचंद है और मेरी माता मुझे मेले में जाने के लिए पैसे दिया करती थी। ये चर्चा बहुत चली। खबर पाकर चौबीस चार नाइनटीन फिफ्टी वन में को लक्ष्मीचंद जी खेड़ी, जो शिकारपुर गए पाँच कोस की दूरी पर पहुँच गए। समाचार पाकर वहाँ सैकड़ों आदमी जमा हो गए। लड़का लाया गया। जम समय के सामने लड़का पंडित लक्ष्मीचंद से लिपट गया। पिताजी पिताजी पुकारने लगा। इसे शिकारपुर ले जाया गया। वो गाँव के पास पहुँचते हुए लड़के ने चिल्लाना शुरू कर दिया कि हमारा गाँव शिकारपुर आ गया है। रास्ते में स्वयं भी पंडित श्री लक्ष्मीचंद का जंगल, कुआँ आदि देख कर कहने लगा कि ये हमारे हैं। गाँव के घुसते ही उसे अकेले छोड़ दिया गया। ये स्वयं ही गलियों में सस्ते रास्ते चौराहे पर पहुँच गया और हजारों आदमी को तो देख रहे थे। इसी चौराहे के पास लक्ष्मीचंद का मकान था। इसे दूसरे घर में ले जाएगा। तब ये कहने लगा कि ये हमारा मकान घर नहीं है, ये तो पटवारी का घर है। वास्तव में पटवारी का ही घर था। धीरे धीरे चलकर इसने पंडित लक्ष्मीचंद का मकान जा पकड़ा और स्वयं उसमें घुस गया। वहाँ पचासों स्त्रियाँ, लड़कियाँ इकट्ठी हो गई। लक्ष्मीचंद जी के सब लड़कियों को इसने बारी बारी से पहचान कर बतलाया। लक्ष्मीचंद की स्त्री को देखकर कहा कि ये मेरी माँ है, परंतु उनसे दूर ही रहा। लड़के ने पूछा गया है कि तुम अपनी माँ से क्यों दूर हो? तो लड़का ने कहने लगा कि ये मेरी माँ ने आज तो मुझे कुछ दिया ही नहीं है, तब मैं इसकी गोद में क्यों जाऊँ? ये सुनकर कौतूहल बस लक्ष्मीचंद जी की पत्नी ने इसे पाँच रुपये का एक नोट दिखाया। नोट देखते हुए उन्हें माँ माँ कहता हुआ दौड़कर उनकी गोद में गया। पूछने पर इसने बताया कि मैं नौ वर्ष तक बराबर पीपल के पेड़ पर प्रेत बनकर रहा। लक्ष्मीचंद जी के मकान के पास ही एक पीपल का पेड़ है। मैं उस प्रेता प्रेतावस्था में कुएँ में प्रवेश कर पानी पी लेता था और घर में जाकर रोटी खा लेता खा, खा, खा लिया करता था। उसके बाद पंडित लक्ष्मी चंद के घर एक पुराने नौकर के बारे में पूछने लगा कि अमुक नाम का नौकर जो यहाँ रहता था अब कहाँ गया। उसने भी उसने स्वयं ही भीड़ में पहचाना। इसी प्रकार उसने अपने पूर्व जन्म के भाइयों को भी पहचाना। अब लड़का खेड़ी गांव में जहाँ वहाँ पैदा हुआ है, जाना नहीं जा नहीं जाता। इसके बाद दो बार उसके एक गांव खेड़ी ले जाया गया, परंतु वहाँ जाने पर इसने खाना नहीं खाया। लड़का कहता है कि मैं तो ब्राह्मण का लड़का हूँ और ये जाट है, मैं जाटों के यहाँ कच्चा खाना क्या कच्चे बर्तन का दूध तक नहीं पीऊँगा। चार पाँच दिन की भी इस तरह इसे अलग बर्तन में दूध पिलाते रहे और अंत में जब परेशान हो गए तब तंग आकर इसे शिकारपुर लक्ष्मीचंद जी के पास भेज दिया। अब वह अपने पिताजन के माता पिता के पास शिकारपुर में रह रहा। उसने स्कूल में पढ़ने जाना प्रारंभ कर दिया। स्कूल में मास्टरों तथा प्रशिक्षित गांव के लोगों को सामने मैंने लड़के से बताया बातें की। उसने उपयुक्त बातें बताने सिवाय और भी बहुत सी आश्चर्यजनक बातें बताई। पंडित लक्ष्मीचंद उनके लड़के तथा अन्य लोगों का उनकी बताई हुई बातें भी सिद्ध हुई। पंडित लक्ष्मीचंद ने मुझसे कहा, पूछा कि स्कूल में प्रविष्ट कराऊं तो पिता का क्या नाम लिखाऊं? ये शरीर के नाते से तो कालीराम जाट का लड़का है, लेकिन इसका पूर्व जन्म मुझसे सिद्ध हुआ है तो क्या करूँ? मेरे पास इस तरह से इसका कौन सा वर्ण है? इसके किस वर्ण में विवाह संबंध होंगे? इस घटना में यहाँ पुनर्जन्म का सिद्धांत सत्य प्रमाणित होता है। वहीं नौ वर्ष तक पीपल पर प्रेत पर प्रेत बनकर रहना भी एक अभूतपूर्व आश्चर्यजनक बात है। तो नौ वर्षों के भीतर ही गाँव में घटित होने वाली सभी घटनाओं की जानकारी रखना इस बात का प्रमाण है कि यह निश्चय ही नौ वर्षों में प्रेत के रूप में पीपल के पेड़ पर रहा है। पंडित लक्ष्मण का कहना है कि चौदह वर्ष पूर्व जब मेरा लड़का सोमदत्त साढ़े तीन साल वर्ष का होकर मर गया था, उस समय कैलाशवती छः वर्ष की थी, ये प्रकाश तीन वर्ष की थी, विष्णु दो वर्ष का था और सरला रविदत्त तो इसके मरने के बाद पैदा हुई। इसलिए कैलाशवासी बीस वर्ष और प्रकाशवती सत्रह वर्ष था। विष्णुदत्त को बाद में पैदा करने की बच्चों की इसी कारण पहचान किया गया है कि सोमदत्त मरने के पश्चात नौ वर्ष तक पीपल पर प्रेत रूप में रहा। क्या पीपल पर प्रेत बनकर रहना पूर्वोक्त प्रेत योनि सत्ता की सत्यता को पुष्ट नहीं करता है? हमने जाकर स्वयं जांच की। हम अपने पत्रकार पुत्र शिव कुमार गोयल को साथ लेकर पूज्यपाद श्री कल्याण देव जी के महाराज के साथ खेड़ी गांव पहुंचे। हमें पता लगा कि घटना अक्षरशः सत्य है। लड़का वीर सिंह भी अपने पूर्व जन्म के माता पिता पंडित श्री लक्ष्मण जी के साथ रहता है। अपने पूर्व जन्म के पिता श्री लक्ष्मण जी आजकल शिकारपुर में चले गए हैं। वे जिला नैनीताल में रहते हैं। वह लड़का भी उनके साथ ही गया और वे उसे अपने पास पुत्र के समान बड़े प्रेम से रखते हैं। वह कभी कभी इस जन्म के माता पिता से पास खेड़ी में चला जाता है। हमने लड़के से कि सगे चाचा शीतल प्रसाद जाट से तथा उसके गांव से बहुत से लोगों से बात की। उन्होंने सबने सारी घटना इस तरह बताई। कालीराम जाट क्यों आए? ये वीर सिंह लड़का पैदा हुआ और तब किसी को स्वप्न में भी अनुमान नहीं, गुमान नहीं था कि यह पूर्व जन्म के शिकारपुर पंडित लक्ष्मीचंद का पुत्र है और तभी ये यहाँ न रहकर अपने पूर्व जन्म के माता पिता के पास पहुँच गया। एक बार हमारे गांव अलीपुर खेड़ी में भी गांव में बाहर एक बाग बाग में खेल रहा था तो उस बाग के सामने होकर पंडित लक्ष्मी सिंह की धर्मपत्नी गुजरी। वह कहीं जा रही थी तो एकदम वीर सिंह की दृष्टि उन पर पड़ी। तत्काल अपने पूर्व जन्म की स्मृति आई कि ये शिकारपुर की रहने वाली है और मेरे पूर्व जन्म की मेरी माता है। वह उनसे बातचीत करना ही चाहता था, कितने में ही वह आगे बढ़ गई। इसने घर जाकर अपने इन जन्म की माता की बारे में बताया, माँ आज मेरे पहले जन्म की माँ बाग की तरफ आई थी और वह मुझे बोली नहीं और मेरे सामने निकल गई। यह सुनकर माता को और सबको बड़ा आश्चर्य हुआ। वह पर माता और सभी ने इसे समझाया कि बालक यूं ही बालकपन है, बातें करता है। माँ ने कहा कि अरे माँ तो तेरी मैं हूँ और तेरी माँ कौन हो सकती है, तू तो बावला है, जा खेल। लड़का खेलने लग गया और ये बात भूल गया। अलीपुर खड़ी गांव के पास प्रतिवर्ष इंडियन नदी के किनारे कार्तिक पूर्णिमा पर बहुत बड़ा मेला लगता है, जिसमें बहुत से लोग उस दिन स्नान करने के लिए नियमित यहाँ आया करते हैं। एक बार अलीपुर खेड़ी से बहुत से स्त्री पुरुष बालक बुढ़े स्नान करने गए थे। इस लड़के ने भी मेले में जाने का बड़ा आग्रह किया और कहा कि बहुत से लड़के मेले में जाएँगे, मैं भी जाऊँगा। घर वालों के बालक को हट देकर उसे भी गाँव के लोगों के साथ उस मेले में भेज दिया। उसकी माँ ने उसे मेले में कोई चीज़ खाने पीने के लिए दो आने पैसे दिए थे। वह दो रुपये आने पैसे लेकर प्रश्न नहीं हुआ। उसने इतने बड़े मेले के लिए दो आने पैसे देना बड़ा खटका। उसने रास्ते में मास्टर मुंशीलाल नामक एक आदमी से कहा कि देखो, मेरी इस जन्म की माँ कैसी है, उसने मुझे इतने बड़े मेले के लिए कुल दो आने पैसे दिए। भला इन दो आनों में क्या होता है? मेरे पिछले जन्म की माँ ऐसी अच्छी थी कि मैं जब भी कभी मेले में जाता तो मुझे मुट्ठी भरकर बहुत सारे पैसे दे दिया करती थी। वह इसी लोभी माँ नहीं थी और जैसी ये माँ है। लड़के की ये बात सुनकर मुंशीलाल को बड़ा आश्चर्य हुआ करता था, बालक कैसी बातें करता है। पहले तो उसने इसकी बात को बिल्कुल ही झूठा समझा कि बालक है या ही झूठ मूठ कहता है, इसकी बात का क्या विश्वास, भला कहीं पिछले जन्म की बात याद रहा करती है। पर जब उसने बालक के मुझसे बार बार इसी प्रकार की बातें सुनी तब उसे बड़ी उत्सुकता हुई और उसने बालक को पूछा कि तुम्हारी पहले वाले जन्म की माता कहाँ रहती है? उत्तर में बालक ने कहा कि मेरी पहले जन्म की माता शिकारपुर गांव में रहती है। ये पूछने पर कि तुम्हारे पहले जन्म के पिता का क्या नाम है, उसने उनका नाम पंडित लक्ष्मण बताया। पहले जन्म का अपना नाम सोमदत्त बताया। इसके अलावा उसने और भी बहुत सी बातें बताई जिन्हें सुनकर मुंशीलाल को बड़ा आश्चर्य हुआ और उसने इन सब बातों को नोट कर लिया। फिर विचार विमर्श के बाद ये निश्चय किया कि यदि कोई शिकारपुर आदमी मिले तो उससे इस बारे में बातचीत की जाए। वास्तव में शिकारपुर में कोई पंडित लक्ष्मीचंद नाम के ब्राह्मण है ये, ये और यदि है तो उनके सोमदत्त नाम का लड़का था या नहीं। एक दिन अकस्मात उससे कहीं जाते हुए पंडित श्री लक्ष्मीचंद जी भी मिल गए। वह उन्हें जानता नहीं था। पंडित लक्ष्मीचंद अगले दिन अत्यावश्यक कार्य के लिए कहीं जा रहे थे। जब उनसे यूं ही उनसे बातचीत हुआ कि कहा आप कहाँ रहने वाले हो, तो पंडित लक्ष्मीचंद ने कहा कि मैं शिकारपुर का रहने वाला हूँ। फिर क्या था, इस शिकारपुर के आदमी की तलाश में थे ही। उसने बाद में झट से आपके शिकारपुर गांव में कोई पंडित लक्ष्मीचंद नाम के व्यक्ति है। उत्तर में लक्ष्मण ने कहा कि मैं ही, मेरा नाम है लक्ष्मीचंद। उसने कहा कि आपके कोई सोमदत्त नाम का पुत्र था क्या? उत्तर में लक्ष्मीचंद ने स्वीकार किया कि हाँ, मेरे एक सोमदत्त नाम का पुत्र था।
उसने फिर पूछा कि क्या उसका सोमदत्त नाम के लड़के की मृत्यु हो चुकी? लक्ष्मी ने कहा, जी हाँ, सोमदत्त की मृत्यु हो चुकी। इस पर अब तो इसे पूरा पूरा विश्वास हो गया है कि इसे मुझे वीर सिंह से अपने पूर्व जन्म की जो बातें बताई है, ये उसकी बालपन की झूठी बातें नहीं हैं, वरन बिल्कुल सत्य हैं। जब इससे पंडित लक्ष्मीचंद ने इस प्रकार की सब बातें मालूम करने का कारण पूछा, तब उसने लक्ष्मीचंद को आद्योपांत सारी घटना सुनाते हुए कहा कि लक्ष्मीचंद जी, आपका जो सोमदत्त नाम का लड़का है जिसकी मृत्यु हो चुकी थी, वही आपका लड़का खेड़ी अलीगापुर गांव में कलीराम जाट के घर जन्म लेकर आया है। उसका नाम वीर सिंह है और वह आपको तथा अपनी माता जी को बहुत याद करता है। यह सुनकर पंडित लक्ष्मण बहुत ही आश्चर्य हुआ, पर उन्हें इससे सहसा विश्वास नहीं हुआ। फिर भी उन्होंने एकदम अपना अनावश्यक कार्य छोड़कर खेड़ीपुर अलीपुर रास्ता पकड़ा। ये गांव में पहुंचकर एक चौपाल में बैठ कर उन्होंने किसी लड़के को बुलाया। वीर सिंह ने जब इस जन्म में सबसे पहले कभी पंडित विश्व लक्ष्मण को नहीं देखा था। जिस समय वीर सिंह आया तो एकदम से सीधा दौड़ता हुआ पंडित लक्ष्मण जी के पास चला गया और एकदम उनसे लिपट गया, फूट फूट कर रोने लगा। इधर पंडित लक्ष्मण फूट फूट रो रहे थे, इधर लड़का वीर सिंह फूट फूट कर रो रहा था। दोनों को इस प्रकार रोते देखकर सबके हृदय भराए। वहाँ बड़ा ही करुण हृदय ग्राही दृश्य था। ये एक बिल्कुल अनोखी और आश्चर्यजनक घटना थी जो न कभी देखी गई और न सुनी गई थी। कुछ देर के बाद पश्चात पंडित लक्ष्मण ने लड़के को घर वालों से कहा कि तुम इस लड़के को हमें दे दो। इस पर लड़के के एक बाबा ने कहा कि कहीं भला पूत भी किसी को देने की वह चीज़ होती होती है, हम अपने लड़के को तुम्हें कैसे देंगे? अब तो ये लड़का हमारा है। लड़का पंडित लक्ष्मीचंद से लिपटा हुआ का चाह रहा था, मुझे लक्ष्मीचंद अपने साथ ही ले जाए, ये अच्छा है। ये अद्भुत घटना का समाचार बिजली की तरह गांव-गांव में फैल गया। हजारों मनुष्य दूर दूर से लड़के को देखने के लिए आने लगे। अंत में हजारों मनुष्यों के बीच उस लड़के को शिकारपुर में ले जाया गया, जहां उसने सबके सामने अपने पूर्व जन्म की माता तथा बहन भाइयों को पहचाना और ये सब प्रमाण सिद्ध हो गया कि किस प्रकार मैं नौ बरस तक बराबर पीपल के पेड़ पर प्रेत बनकर रहा और उस गांव में सब बातें बराबर देखता रहा। उसकी प्रेतात्मा में ही पंडित लक्ष्मीचंद के घर में कब किस प्रकार उसके बहन भाइयों ने जन्म लिया, यह सब प्रकार की देखता रहा और उसने सबके सामने उन्हें पहचान कर सभी को आश्चर्यचकित कर दिया। लड़के के चाचा श्री शीतल प्रसाद जाट से बातें करने पर मालूम हुआ कि आर्य समाजी विचारों के है और आर्य समाज के अंदर आंदोलन कर कई बार जेल भी जा चुके हैं। उनके सामने तो प्रश्नोत्तर ये इस प्रकार थे। आपका शुभ नाम क्या? मेरा नाम शीतल प्रसाद है। लड़का आपका क्या करता है? लड़का मेरा सगा भतीजा है, मैं उसका चाचा हूँ। क्या वास्तव में लड़के ने अपने पूरे जन्म की बातें बताई? ठीक ठीक बताइए। जी हाँ, बिल्कुल ठीक ठीक बताइए। आपको कोई संदेह तो नहीं है? नहीं, लड़का ठीक ठीक बात बता रहा है और उसकी बातें बिल्कुल सत्य है। न, न होती तो हम भला उस लड़के को, उस बालक को ब्राह्मणों को सौंप देते हैं, क्योंकि अपना लड़का भी किसी प्रकार इस प्रकार दे देता। लड़का इस समय कहाँ पर है? लड़का इस समय अपने पहले जन्म के माता पिता के पास है। पंडित लक्ष्मीचंद जी के साथ शिकारपुर जिला नैनीताल में गया हुआ है। पंडित लक्ष्मीचंद जी ने वहाँ पर जाकर काम धंधा कर लिया है और लड़का भी उनके साथ में चला गया है। न तो लड़का उन्हें अपने पूर्व जन्म के पिता मानकर छोड़ता रहा है और न ही पंडित लक्ष्मीचंद उसे छोड़ना चाहता है। उनका भी लड़के पर बड़ा स्नेह हो गया है। प्रश्न, क्या लड़का आपके पास भी आता जाता रहता है? वहाँ पर रहता है और हमारे पास भी आ जाता है। अब तो उसका दोनों घरों से संबंध है, इसलिए दोनों जगह रहता है। हमारा उनका आपस में बड़ा प्रेम हो गया। क्या वास्तव में लड़के को ये बताया कि वह पीपल पर नौ वर्ष तक प्रेत प्रेत बनकर रहा? जी हाँ, उसने पीपल पर प्रेत बनकर रहने की बात बताई है। इस प्रकार बहुत से प्रश्नों पर उत्तर होते हुए फिर हमने उन सब लोगों के चित्र भी खिंचवाए हैं और अब इससे मालूम पड़ता है कि प्रेत की प्रेत योनि भी होती है और पुनर्जन्म भी होता है। ये पुनर्जन्म की सत्य घटना है जो मैंने आपको सुनाई है।